शुरू कर दिए BPS NEWS और मैं हूं संतोष कुमार पार्थ। हिलसा अनुमंडल के टॉप टेन खबरों के साथ मैं हाजिर हूं। देखते हैं पहली खबर। हिलसा शहर का स्टेशन रोड के इंस्पेक्टर कार्यालय के पास दो किराना दुकान में हुई चोरी। चोरी की घटना हिलसा शहर में थमने का नाम नहीं ले रहा। ताज़ा मामला हिलसा शहर का स्टेशन रोड इंस्पेक्टर कार्यालय के पास दो किराना दुकान में बीते रात्रि अज्ञात चोर ने चोरी का घटना का अंजाम दिया है। पहला किराना दुकान के संचालक अरविंद साव ने बताया कि रविवार की सुबह जब दुकान खोले और देखे कि दुकान का करकट हटाकर दुकान में चोर प्रवेश किया और गले में रखे हुए लगभग पाँच हज़ार रुपया की चोरी कर लिया है। जबकि दूसरा किराना दुकान के संचालक दिनेश कुमार ने बताया कि रविवार को जब दुकान खोलने आए और दुकान खोले तो देखे कि दुकान का ऊपर का करकट हटाकर दुकान में चोर प्रवेश किया है और गले में लगभग सात हज़ार रुपया नकद की चोरी की गई है। स्थानीय लोगों ने बताया कि हिलसा शहर में आजकल ब्राउन शुगर, फेविकॉल जैसे युवागण प्रयोग कर रहे हैं और उसी का नतीजा है कि चोरी का घटनाएं लगातार बढ़ते ही जा रहा है। हिलसा शहर के स्टेशन रोड के इंस्पेक्टर कार्यालय के पास दो दुकानों में चोरी की घटना का अंजाम दिया गया है। इस घटना को लेकर स्थानीय पुलिस को सूचना दिया गया है। देखते हैं अब दूसरी खबर। आपको बता दें कि सरकार के द्वारा कौशल युवा प्रोग्राम के तहत छात्र छात्राओं को कंप्यूटर की शिक्षा प्रदान की जाती है ताकि अपने जीवन में और भी बेहतर कुछ कर सके। वैसे में बीते स्वतंत्रता दिवस के मौके पर क्विज प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसका पुरस्कार वितरण समारोह यानी मेगा सम्मान समारोह किया गया। इस दौरान कार्यक्रम की शुरुआत दीप प्रज्वलित कर किया गया, जिसमें प्रतिभागियों को मेगा सम्मान समारोह के दौरान पुरस्कृत किया गया। मौके पर राज कंप्यूटर सेंटर के संचालिका मधुमिता कुमारी, सी पैकन डॉक्टर आशुतोष कुमार मानव, चंद्रभूषण यार, राजवर्धन, अरुण कुमार, संतोष कुमार, उपेंद्र कुमार ने प्रतिभागियों को हौसला बुलंद किया है।
बिहार सरकार हमेशा कभी क्विज लाएगी, कभी रोजगार मेला लाती है, जिसमें कि बच्चों का जॉब भी होता है। इंडिपेंडेंस डे के नाम पर हम लोग क्या करते हैं कि बहुत सारा प्रोग्राम सेलिब्रेट करते हैं, बट ये मेन मोटो क्या होता है सेलिब्रेशन का, क्यों मनाते हैं हम, तो ये भूलते जा रहे हैं।
देखते हैं अब तीसरी खबर। रविवार को हिलसा शहर के जसपाल मार्केट स्थित उषा उत्सव हॉल में प्रोफेसर कमल किशोर प्रसाद की अध्यक्षता में बुद्धिजीवियों की एक बैठक हुई किया जाए, जिसको लेकर बैनर तले जन आंदोलन सही तरीके से दिशा दिया जा सके। देखते हैं अब चौथी खबर। नरनौसा प्रखंड में नरनौसा प्राथमिक सब्जी उत्पादक सहकारी समिति के द्वारा 275 किसान के द्वारा हरी सब्जी की खेती की जा रही है। सरकार लघु उद्योग का बढ़ावा दे रही है, वैसे में कृषि के क्षेत्र में भी किसानों को प्रोत्साहित कर रही है।
नरनौसा प्रखंड क्षेत्र के अंतर्गत नगरनौसा प्राथमिक सब्जी उत्पादक सहकारी समिति के द्वारा 275 किसानों के द्वारा इस वर्ष हरी सब्जी की खेती दो सौ चौरानवे हेक्टेयर एवं फलों की खेती आठ हेक्टेयर में किया जा रहा है, जिसकी जानकारी नरनौसा प्राथमिक सब्जी उत्पादक सहकारी समिति के अध्यक्ष कंचन कुमारी ने दी। उन्होंने कहा कि हमारे प्रखंड क्षेत्र में इस तरह के सरकार के द्वारा संचालित योजनाओं का लाभ किसानों को मिल रहा है।
देखते हैं अब पांचवी खबर।
वास्तव में हिलसा सर के पटेल नगर में विनोद कुमार के पुत्र संतोष कुमार के मकान में चोरी का घटना का अंजाम चोर दे रहे थे। इस दौरान घर वालों की जाग हो गया और सूझबूझ का परिचय देते हुए चोर को पकड़कर हिलसा थाना को सौंप दिया है। बताया जाता है कि घटना को लेकर संतोष कुमार के द्वारा हिलसा थाना में लिखित आवेदन दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि तीन मोबाइल, सोने चांदी के जेवरात लगभग पचास हजार रुपये का, इसके अलावा विभिन्न कागजात की चोरी किया जा रहा था, जो कि रंगों हाथ चोर पकड़ा गया है। इस मामले को लेकर हिलसा थाना के अपर थानाध्यक्ष राकेश कुमार ने बताया कि पुलिस मामले की जांच पड़ताल कर रही है।
देखते हैं अब छठी खबर।
क्षेत्र के बेशवक गांव में पुरानी रंजिश को लेकर बदमाशों ने गोलीबारी करते हुए मारपीट किया है। इस दौरान चार लोग जख्मी हो गए। जख्मी में अवधेश यादव, विनोद कुमार, प्रमोद यादव एवं कुसुम देवी है। सभी को इलाज के लिए आसपास के लोगों की मदद से आनन फानन में इस्लामपुर के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में ले जाकर भर्ती कराया गया। घटना की जानकारी मिलते ही इस्लामपुर थानाध्यक्ष संजीव कुमार सिंह दलबल के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर इस मामले को लेकर जांच पड़ताल करने में जुट गए हैं।
देखते हैं अब सातवीं खबर। देखते हैं अब आठवीं खबर।
रविवार को हिलसा शहर के मछली मंडी में काफ़ी संख्या में भीड़ देखने को मिला है। बताया जाता है तीज पर्व को लेकर जहां तीन दिन तक अधिकांश घरों में मीट मछली नहीं बनता है, वैसे में रविवार होने के कारण कार्यालय बंद रहता और छुट्टी के दिन रहते हैं लोगों का, वैसे में भीड़ काफ़ी संख्या में देखने को मिला है। यह तस्वीर के माध्यम से देख सकते हैं कि रविवार को हिलसा शहर के मछली मंडी में काफ़ी संख्या में भीड़ देखी गई है।
देखते हैं अब नौवीं खबर।
रविवार के दिन हिलसा शहर के रेलवे स्टेशन पर काफ़ी संख्या में भीड़ देखने को मिली, खासकर जब पैसेंजर ट्रेन इस्लामपुर से होते हुए ये कंगरसराय, हिलसा एवं फतुहा गुजर रही थी तो काफ़ी संख्या में सुबह के ट्रेन में भीड़ देखने को मिला। स्थानीय लोगों का कहना है कि ट्रेन तो यहाँ पर आती है, लेकिन प्लेटफार्म काफ़ी नीचा है, प्लेटफार्म ऊंचा होना चाहिए। लोग को ट्रेन पर चढ़ने के लिए काफ़ी परेशानी होता है, खासकर जब लंबी ट्रेन आता है तो झाड़ियों में उतरना पड़ता है। यहाँ तक कि कई जन संगठन के द्वारा प्लेटफार्म लंबा एवं चौड़ा करने की मांग किया गया है। हालांकि रेलवे विभाग की टीम भी आकर निरीक्षण करने का काम किए हैं। रविवार को काफ़ी संख्या में पैसेंजर ट्रेन में भीड़ देखने को मिला है, जो कि तस्वीर के माध्यम से आप देख सकते हैं। हिलसा के रेलवे स्टेशन के पश्चिम के इलाके के लोगों का कहना है कि एक पैदल पुल भी होना चाहिए स्टेशन पर।
अब तक जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करें। धन्यवाद।